लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें तुम्हें किस तरब जाना है राइट में जाना है राइट में जाने वाले आप आगे आकर फ्री लेफ्ट को ब्लॉग क्यों कर रहे हो आपकी वज़े से कितने लोगों को प्रॉब्लम हो रही है आपको ट्राफिक सेंस नहीं है जारी सब्सुबा जॉगिंग कट्टे में गिर गया यहां पे सर पांच बज अच्छे तेंक्यू सर आँ देखा आपने उन मुनिस्पल्टी वालों की गहर जिम्मेदारी से आप गटर में गिर गये थे यह लोग बहुत गलत करते हैं इसमें मेरी ही गलती है सर वो कैसे यहां कहीं चार्ज मैं ही हूं सर अरे यार अपनी गलती का हैसास हुआ ना हो गया अरे मसता यार सारी किताब खाली हो देखना जरा मोबाइल देला अरे दो ना बोला अरे बहुत अच्छा है वाई क्या बात है अरे आज यो मेरी जाए बात तो सुन मेरी पहले थैंक्यू सर अ सुनिए यहां से पुलिस टेशन पांच किलो मीटर दूरी पर है वहां से पुलिस यहां आने तक तेरी फ्रेंड को चुछ तो हम क्या कर सकते हैं आप सभी लोग जा करके उन पर अटैक करके उनको नीचे गिरा के उनका बैंट बजाईए अगर उस मार से वो नहीं भागे त असुछ थैब मार सुनident यह-ओँ दिसे जोगनिम प्लीश ? सुछिण सुछिण सहिं Kerry सहिं 577 यह मिस्टर इस तरह से रास्ता रोकर मुझे परिशान क्यों कर रहे हो मेरी बाइक को तुम्हारी कार ने टक्कर मार दी इसलिए तुम्हारी बाइक को मेरी कार ने टक्कर मारी काब और कहां थोड़ी देर पहले उस होटल के पास मैंने तुम्हारी बाई को टक्कर नहीं मारी समझे ना टक्कर लगी है इसलिए कह रहा हूँ मैं मैंने तुम्हारी बाई को टक्कर मारी है तुम कहोगे और मैं मान जाओंगी अगर ये बात सच है तो गवाह लेकर आओ जाओ तुमने मुझे किस किया मैंने तुम्हारी किसली काब और कहां हेलो इसी लिए कहता हूं तीसरा गवाच चाहिए कि क्या हुआ यार इतनी खामोश क्यों बैठी हो पहले तो भार से आते एक तम खिली-खिली लगा करती थी चुप क्यों हो यार बोलो ना अरे कुछ तो बोलो क्या हुआ कहां खोई हुई हो आज मेरे साथ अचानक से एक हादसा हुआ वो सही हुआ या गलत हुआ मुझे कुछ नहीं पता इतना घुमा फिरा के क्यों बता रही हो सीधे से कहो ना कि क्या हुआ तब ही तुमुझे पता चलेगा तुछ जैसी लड़की को उसने सबके सामने पहली बारी में ही पकड़ के किस कर लिया तो वो मामूल इनसान तो नहीं होगा लेकर इसलिए पता चलता है कि तेरे दिल में दर्द नहीं आहीं लव हो गया तुझे। हाँ यार, प्यार क्या होता है ये मुझे, पहले कभी नहीं समझ में आता था, लेकिन अब मुझे लग रहा है, जैसे कि मैं अपने दिल से ही हर गई हूँ, उसने तो मेरे दिल को ही चुरा लिया। तो ठीक है, आगे बढ़ो ना। ओ गाड, वो कहा रहता है, पता हो तब ना, क्या करूँ मैं। उसका बाइक नंबर बताओ, एड्रिस में पता लगा लूँगी। मेरे पास सर्फ दो आखे हैं, मैं जब उससे देख रही थी, तो बाइक का नंबर कैसे देख सकती थी। ऐसा कहोगी, तो कैसे चलेगा यार। फ्लीज आशा, उसे ढूढने में तुम ही मेरी मदद कर सकती हो। वेरी सिंपल, सीधे पुली स्टेशन चलते हैं। पुली स्टेशन? हाँ यार, जाकर उसकी कंपेंड डज करवाएंगे। इंस्पेक्टर साब हैं क्या? आप वहाँ जाएं। थैंक्यू गुड मॉर्निंग सर। मॉर्निंग एक गुंडे बदमाश ने तेन दहाडे मेरी कार रोक कर, मुझे बाहर निकाला। खुलेया, मुझे अपनी बाहों में ले लिया। अपनी बाहों में लेकर किस करके करने की कोशिश की। ओ, किस एंड केस है क्या। You are absolutely right, sir. वो जहां भी रहे, पहले उसे arrest तो कीजिए, sir. कैसा दिखता है? Well built, pleasing personality, good appearance. दिखने में एकदम हीरो की तरह लगता है, sir. कंप्लेन लिख कर दीजिए, केस टेक अप करूँगा। कंप्लेन लिखने की जरूरत नहीं है, sir. क्यों? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वो एक बहुत अच्छी इनसान है, मैंने ही गलत समझा था. क्या हुआ या? अरे? किनिश्टर को दाटार! में रुको, वह बतर तेरी मा को लग जया. मा, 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 भाथ करो, मा. मा, मा, मुझे देखो, देखो, मा यहा हूँ मा. म, म, मा, देखो. मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गए मा मुझे माफ लाव करदा मा नस्टर तुम्हारी मा को इतनी मार लगी तो तुम दुखी और रहे वू अगर किसी और को लगति तो उस मा का बेटा भी दुखी नहीं होता क्या ज More मुझसे बहुत बड़ी गलुती हो गई है सर ये स्ट्राइक करने के लिए किस ने कहा सर एक सेमेलेर हम लोग को लालस दिया था सर ये स्ट्राइक करने के लिए सर देखो ये बस किसकी है सरकार की सरकार किसकी है अपनी है सर मतलब अपनी बस को हमी पत्थर से मार कर बरबात करे तो सरकार फिर से नहीं बस लाएगी लाएगी ना टिकेट का दाम बढ़ाएगी ना उस बढ़ाय हुए दाम को हमें ही भरना पड़ेगा ना आपकी बात सच है सर गुट कुछ स्वार्थी राजनीतिग्यों ने अधिकार के लिए जो चाहे वो करेंगे अपने हाथों से जो च सुनिये माजी बच्चों को सेफ जनम देना ही बड़ी बात नहीं वो बाहर गए तो वो क्या-क्या करते हैं किसके साथ घूमते फिरते हैं उन पर नजर रखना हर माबाप का फर्ज होता है अब सच कह रहे हैं इंस्पेक्टर साब ये बात अगर पहले पता चलती तो आज मे मैं लखी कैसी और तुम्हें जलन क्यों पके वह आमको पत्थर मारने से वो गिर जाता है मतलब अरे पागल वो खुद से थोड़ी तेरे पीछे-पीछे घूमेगा तुझे ही उसके पीछे घूमना होगा अगा येस तुम क्या बात है घहराए महमान को बाहर खड़ा रखते हैं क्या ओ आम सॉरी आईए थैंक्यू आईए यहां बैठिये थैंक्यू क्या काम था कल स्टुडेंट स्ट्राइक में जिस लड़के की मा घायल हुई थी उस लड़के को समझाने का आपका स्टाइल मुझे बहुत पसंद आया आपकी समझतारी आपकी इंसानियत बहुत ही प्यारी लगी है मुझे बाद में? पहली बार मैंने किसी की तारीफ की है आपका वो रूप मुझे बहुत ही पसंदाया है उसके बाद? I love you आप बहुत ही स्यादा एकसाइट हो रही हैं मैं एक सिंसियर पॉलिस आफिसर हूँ मुझ जैसो के इस समाज में बहुत ज्यादा दुश्मन होते हैं अपनी उम्र में तो मौत के मौके ज्यादा हैं मुझे से शादी करोगी तो सुख आपको नहीं मिलेगा अगर मैं किसी और से भी शादी करूँ तो क्या भरोसा है कि मुझे वहाँ पर सारी सुख मिलेंगे यह सब तो नसीब की बाते होती हैं अगर मेरे नसीब में सुख शान्ती लिखी है तो वो आपके साथ भी मिल सकती है मुझे आपके साथ गुजरा एक पल भी मेरे लिए काफी होगा जल्दवाजी में फैसला नहीं लेना चाहिए फिर से एक बार सोच लीजिए नहीं भारत मैं कितने बार भी सोच लूँ मेरा फैसला वही होगा मैंनेजर क्या करूँ मेरे बच्चों क्या होगा अपना पैसा लेने आया था लोग मत करके चलेगे अपना पैसा तो इसी बैंक में ता मेरा घर ढूप गया हमें अगर बर्बाद हो गया अब मैं क्या करूँ है बगवाल मेरी बेटी की शादी कैसे होगी मुझे तो परबाग कर दिया मेरी बेटी की शादी क्या हुआ कि अरे क्या हुआ बैंक के दिवाले की गबर चुनका यह शौक से भिशुश भी आट। चलो फॉस्पितल लेज़ा होगी है सर हाट अटेक हुआ है सर अ कि उनके ऐसा करने से और कितने लोग बरेंगे पता नहीं है सर कॉंस्टेबल चलो हॉस्पटल ले चलो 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 सर सर हम सब सामाने लोग है सर डिपोजूट किये हुए पैसे कैसे भी उस चेहरमेन को पकड़ के हमारे पैसे दिलवाजी जीए सर लिस लोग धीरस आगा राजगड़ी पहना है का तुझे मुझे बचाली चीज़ा हुआ कि मैं इसे अरस्ट करके ले जाने आया हूं शराफत से मेरे सामने हथगड़ी पहना होगे इतनी हिम्मत मुझे जनताने मेले चुना है आई डोंट वांट टू मेस्ट माइटाइम पांच तक गिनूँँगा उसके अंदर उसे छोड़ा तो ठीक नहीं छोड़ा तो एक हॉग पांट गड़ा अ हॉग तो टी 2 आओ चार आओ बाच्च नए भारत मैं DCP बात कर रहा हूं गुड मॉनिक सर तुमने रूशी बैंक के चेर्मेन को अरेस्ट किया है जी हां मैं कहा रहा हूं उसे छोड़ दो सर उसने I know that do what I say सौरी सर बहुत बैंक डिपोजेटरों को दोखा देके एक मासूम बुढ़िया की मौत का जिम्मेदार बन गया है सर जो भी हो उसे छोड़ दो इस धोखेवास को छोड़ने के लिए कह रहा है सर भारत इडिज मिनिस्टर और सौरी सर मुझे मेरी ड्यूटी ही सरूरी है नहीं सौरी सर मैं चाहूं तो अपनी ड्यूटी छोड़ सकता हूं लेकिन उससे नहीं छोड़ूंगा मैं छी इस्टोपे वो टी सीपी की बात पे नहीं मान रहा है भाईया वो साधरार आदमी नहीं हो सकता अगर उसने केस डाल दिया तो मैं और आपका बेटा दोनों फस जाएं तुम हो सिधे मैं ही चोकी जाओंगा वो कैसे नहीं छोड़ेगा मैं भी देखता हूँ नमस्कार सर गोड मॉनिक सर क्या इंस्वेक्टर भारत तुम ही हो जी हां सर बैठिये असिस्टेंट कमिशनर कहा तो भी ड्यूटी कमिशनर कहा तो भी इस चैर्मेन को क्यों नहीं छोड़ा तुम्हें सीनियर अधिकारी कहे तो इतना मजाग लगता है क्या वो अपरादी है नहीं इसका फैसला सुनाने के लिए एक मिनिस्टर होकर कह रहा हूं उससे छोड़ दो पहले मैं अरस्ट करके उसे कोड में हाजिर करूंगा तब ना सर वह अपरादी है या नहीं तब पता चलेगा फालतु का बलबचन सुनाकर मुझे पढ़ाने चला है क्या फास्टी रि लुका दिया है यह सुनकर उस औरत को दिल का दौरा पड़ा और वो लाश बनकर रह गई है इतने तमाम लोगों की परिशानी का कारण बना यह इस घंद इंसान की पैरविक करने के लिए आप यहां पर आए हुए है इससे आपका क्या रिस्ता है सर प्रेस्वीडिया वाले सर आप यहां आएंगे सोचा नहीं था डिपोजिट रुपे करोड़ो करोड़ो हजम करने वाले शेर्मेन को विदेल भाग जाने से पहले अरेश्ट करके खीच कर ले आई इस साही को बदाई देने के लिए मैं आया हूं पुलिस वाले प्रेस वाले दोनों मेरी आखों की रहे हैं सब भारत जैसे रहेंगे तो हमारे जैसे मंत्रियों का काम अराम से हो जाएगा वेल दन माई यंग बॉय ओल्डे बैस गोड़ ब्लेस्ट यू आता हूं मिनिस्टर तुम्हें चुड़वाने क्यों आया था उसका तेरा क्या रिष्टा है क्या रिष्टा है तेरा सगावाला है फ्रेंड है या पाटनर है उसका मेरा कोई रिष्टा नहीं है सर वो क्यों आये था मुझे पता नहीं सर प्लीज सर मुझे भरोसा कीजिए मुझे कुछ नहीं पता है सच सच बताओगे तो मैं तुम्हारी सजा थोड़ी कम करवा सकता हूं नहीं तो तुम्हें इस केस से बाहर कभी नहीं आ सकते हो अगर मुझे बचाएंगे तो सच बताओगा सर बोलो इस बैंक का दिवाला उठाने वाला वो मिनिस्टर है सर और अभी सला सो करोड लिया सर उसे मेले को सोट करोड दिया सर और किस किस को बहुत कुछ दिया है सर आखिरी बार मुझे उसने 30 करोड दिया है सर आप आप मिटिन का बेटा मज़ा कर नहीं सेर अधिश बाव आउलकत सब्सक्राइब को खुर्ण detonot दरोट अधिर देन एंधिर ना क्रिश करने।टë हम की तर ऊंधिर ग्सान ना मुझे पहोन करकेंद सब्सक्रा है सिटीजन कौन सा सिटीजन है पता है तुम्हें बेटा बैंक को धोखा देने वाला डुप्लिकेट सिटीजन और सच उगल वालेने वाला ओरिजनल सिटीजन क्या आखिर तुमने फ़न क्यों किया कि रुशी बैंक का तुमने ही दिवाला निकाला है जोटल दो सो करोड़ रुप्यों को तीसरी आग के बिना पता चले कल सुबह दस बजे बैंक में जमा करना होगा नहीं दूंगा तो क्या कर लोगे तुम क्या कर लूँगा मैं ये तुम्हारा बेटा तुम्हें बताएगा अगर मैं चाहूं तो तुम्हें एक मिनट में अंदर करवा सक्ता यूँ तो एक मिनट के अंदर तुम्हारे बेटे को सूट कर सकता हूं और जान बजी रहे आप क्या कहते हो मेरे बटे को छोड़ दो पैसमेलने के बाद मैंगेजर मैंने जो अभी तक कहा वो सब समझ गए ना समझ गया सर आप जैसा कहेंगे वैसे ही करूँगा सर मेरे बेटे को सरी सलामत घर बेज़ देंगी यही काफी है तुम नौबजे बैंक में जाकर सारे डिपोजिटर्स को फोन करो मैं आप लोगों के पैसे वापस दूँगा यह कहकर उनको बुलाओ कर दूँगा सर दो सो करोड कैश ले जाकर एक आकमी तुम्हें दे कर जाएगा सारा पैसा कैश रूप में सबको दे देने के बाद तुम्हारे बेटे को तुम्हारे पास आराम से भेश दूँगा मैंनेजर शंकर आपी है हाँ मैं हूं लीजिए इसमें 200 करोड है हिसाब कर लीजिए ठीक है तो लक्षना जी यह लीजिए आपका दो लाग लोकेश यह लीजिए ठीक सर कोपाल नमस्ते सर दिवालिया हुए बैंक से दो दिन में पैसा मिल गया महात्मा का ही काम है उसे कोटी कोटी देश में दिवालिया हुए बैंक से पैसा वापस मिलना है ऐसा सब कुछ तो पहली बार हुआ भाई अरे भाईयों डूबा हुआ पैसा हमें मिल गया अरे यही बहुत है कौन है रियो सिटीजन मेरे बेटे को किट्नैप करके मार डालू कौछ बढ़ कर क नेरे पैरों में गिराने के जिम्मे देशरी तुम्हारी ने वच्क तुम्हे बच्छे तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं न कुछ नहीं हुआ डायड वह इसाई भारती CITIZEN ऐड़ सच मुच में OSI भाराथी सिटीजन है तो उसने मेरा तबल अपमान किया है याद करूं तो खुन खौल जाता है अभी उसे सस्पेंट कर दो बाद में मेरे लोग उससे फुटबॉल खेलेंगे सर हम अभी से सस्पेंट कर देंगे तो हमारी असली कहनी बहार आ जाएगे बैंक रप्ठ हुए 24 घंटे के अंदर सभी को पैसा वापस दिलाने वाला अजनभी सिटीजन टॉप हीरो बन किया है ये बात जानकर मान्नीय मुख मंत्री जी ने तुरंत आकर उस सिटीजन की तारीफ करते हुए उनको अपने घर बुलाकर सम्मानित किया है सर सर अपने ऐसाई सहाव उस बैंक मैनेजर की गवाही के आधार पर आप सब को अरेश्ट करने वाले ऐसा मैंने सुना है सर वह हमें कहीं का नहीं रहने देगा हम ऐसे ही खड़े होके सोचते रहेंगे तो वह हमें अंदर कर देगा उससे बसने के लिए कुछ तर्कीब सोचनी पड़ेगी हमें सोच लिया मैंने अन्य उसे कहां बेजना है सोच लिया मैंने सिर्फ एक ही एक ही रास्ता है क्या है वो जल्दी बताव भया उसे खत्म कर देना चाहिए सर बैंक का चेर में लॉक आप में होते हुए एसाई भरत को खत्म क्या तो अभी के सियम इस केस को सीवी आई को दे देंगे और वैसे भी विरोधी पार्टी वाले आप पर नज़र रखे हुए हैं इसकी वज़ा से आपके मंतरी पको नुक्सान भी हो सकता है इसलिए भरत का अभी के अभी ट्रांसफर करना ठीक रहेगा सर करवाना है तो करवाना है नेक्स लाइट एरिये में ट्रांसफर करवा दीज वहां क्यों भाईया सिहाद्री तेरे पास भारत नाम के एसाई को ट्रांसफर करवा दिया हूं वह यहां पर मुझे बहुत सताया है उसका हाथ पैर तोड़कर अपाहिश बना देना अपाहिश तो क्या भाई आपका यह तो प्लिए उसे हमेशा हमेशा लिए सबक सिखा देना आपके रास्ते में टांग्डाने वाले को PLAYING डाल दूंगा तुझ में अच्व संद्नी स्काराव यह डेज भाया हूं सब्सक्राइब करने के बाद वहां जाने के बाद भी कभी भी मेरी जरूरत आपको पड़ती है तो आ सकते हैं सर हम लोग तो भटके हुए गुम रहा थे लेकिन आपने हमें रास्ता दिखलाया सर और हमें अच्छा इंसान बनाया सर आप कभी भी जब चाहे तब कहिए वहां आकार आप जो कहेंगे वह करेंगे सर सर आप जैसे लोग पुलिस डिपार्टमेंट में हो तो हमें भी कुछ अच्छा करने का सबक मिलता है सर सारे आप जैसे ओफिसर नहीं बन सकते सर अपने डिपार्टमेंट में सिर्फ एक शेर हो तो काफी है सर ओके ओके लेट्स डूइट थैंक्यू सार होट कॉफी थैंक्यू वैसे कौन से गाउं जा रहे हो दुर्गापूर में दुर्गापूर क्यूं तुम्हें पता है क्या पता है मुझे उस गाउं के आजू-बाजू में बहुत बड़ी-बड़ी पहाड़ है और मैंने ये भी आओगे ना तो मैं किसी दिन तुमसे मिलने आ जाओंगे वहाँ पर तुम्हें कैसी तखलीफ तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूंगा थैंक्स किसलिए ये बात कहने के लिए कि अब अब कि अब कि कि क्ए सब्सक्राइब कषे क्याम उप यहां आजुबा जीव गाउवालों को उनकी बात माननी पड़ती है उनकी डाली लक्षमर रिखा है इतना ही नहीं इस गाउव की सारी पंचायत का फैसला उनी के घर से होता है सिहाद्री के घर जाकर एक सेलीट मारे तो सर की कोई समस्याहों सरदर्ध हुए बिना उसे निभा कर आराम से रह सकते हैं सर बट वन थिंग मिस्टर विवेक आप मेरे जैसे मैं आपके जैसा नामुम्किन है एनिवे थैंक्स फॉर अडवाइस वेल विशर होने के नाते मुझे जो पता था मैंने आपको बताया से चलिए अरे इंस्पेक्टर साब मिवेशतर साफ अपक्रान भील थैंवर ने जाओ है में संगर्याइब कि आपक, सब मदस्टोन काऊट्राल यहिए विआ घदल यू पी कहे तो प्यून टू सिहाद्री, ओ कहे तो ओवियन टू सिहाद्री, येल कहे तो लॉयल टू सिहाद्री, आई कहे तो इनोसें टू सिहाद्री, सी कहे तो चप्रासी टू सिहाद्री, ए कहे तो एलिफेंट लडने के लिए भी सिहाद्री, हें गुंट मॉर्निंग सार्ट सी यू सारवाय स Fast अटेंशन द्क लिफ रैट में लिफ राइट में लफ राइट में लफ रात ले डाय वडाइट लफ राय सर के बाल पकड़के सीधे सीधे खीच के ले आता हूँ तो मुझे बाल पकड़के खीच के लाओगे तो मेरा बहुत अपमान होगा उसे ही मेरे पास आना होगा शांताराम कॉफी दीजिए नहीं है सर क्यों? आपके लिए कहा तो इस गाओं में कोई कॉफी नहीं देगा ये बोला मैंने अपने घर से लाना चाहा तो मेरी पतनी नहीं भी मना कर दिया सर पहली मत बुझाईए मेरी समझ में ऐसा बताईए आप कल ड्यूटी जोइन करने के बाद सिहाद्री को देखने नहीं गए ना इसलिए इस गाओं में आपको कोई कुछ नहीं देगा ऐसा ओडर दिया है उन्हें बिना बताई इस गाओं में ड्यूटी करना बहुत मुश्किल है सर अगर एक बार आप सिहाद्री से मिलने तो सब कुछ ठीक हो जाएगा सर कॉफी भी मिलेगी सर कॉफी चाहे मुझे कुछ भी नहीं चाहिए जाइए और अपना काम कीजिए सर प्लीस ये सर हलो सिहाद्री वो ड्यूटी जोइन कर लिया क्या हाँ की हुई है लेकिन अपने कुल के रिवाद से मेरे घर आकर मुझस नहीं मिला उसके घमंड को मैं तोड़ दूंगा मेरी पावर के सामने उस भरत की पावर पैरों की दूल के समान है ओ ठीक है ओ तो तो तुम से मिलने लोगे बता उसके खाने पीने के इतना ही नहीं पीने के लिए बुन पानी नहीं मिले ऐसा कर दिया वह सब मुझे पता नहीं है पहले उसका हाथ पहले चोड़कर लूला बना दो टेंशन क्यों लेते हो मिनिस्टर वो तुमारे पैर धोकर उस पानी को पिएगा मैं ऐसा कर कि दून वरी अच्छी कबर सुनाओंगा मिनिस्टर है का अ कि कुछ बीड़े खाने के खाथिर तुमसे शादी करना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं तो फिर क्या पसंद है तुम्हारी इन बातों का ये भरत जवाब नहीं देगा मैंने आपको बहुत सीधा समझा था, उस दिन मेरे पास आकर मुझे किस करके तुमने बुद्धु बनाया था और अब दूर रहकर मुझे फोन पर बुद्धु बना रहे हो सर, फोन मैं बात में करूँगा सर, नमस्ते सर, क्या हुआ मोहन? सर, रंगा ने उसे मारा है कहकर एक आदमी खून से लथफ़त पुलिस टेशन में कंप्लेन लिखाना आया है, सर एक काम करो, तुम कंप्लेन लिखकर उसे पुलिस टेशन ले आओ, तब तक मैं पहुचता हूँ ठीक है, सर, ओके चल, सर, यही है रंगा हेई, तुमने इसे क्यों मारा? साहब, यह बहुत दिनों से मेरी आउरत को छुप छुप कर देख रहा था, इसलिए पार इसे? नहीं साहब, यह मेरी बहन की तरह थी, इसलिए देखा, देखे का तुमार देखा क्या? चुप रहा, डालो अंदर, यह लीजिए, हॉस्पिट काद से से, जीप कहा ख़ड़ी की थी? धूमकि जू जयसा, पेलके नीचे ख़ड़ी की थी, पेंड के नीचे? सार, किसी ने आकर चौरी की कंप्लेंट लिखवाई तो देख सकते हैं, अब प्लिस की जीब चोरी हुई है, हम कंपलेंट का लिखाएं, शांतारम प्लीस, चल वापस लेने आये हैं सर वापस जी हां सर यही रंगा की पत्मी है मेरे पती ने गलत फैमी में मेरे भाई जैसे कुमारा है साहब शांताराम सर कंप्लेन वापस लेकर इनके साइन करवा लिजिए यह सर आए बोहन सर उसे रिलीज कीजिए सर वो क्या हुआ हुआ क्या बात करे बाताना मैंने उसे जा कर रेलीज करो जाओ अäischen रंगा अंदर नहीं है सर अंदर नहीं है वह नुश़ा कि छुड़ा कर ले जाने आई तो अंदर नहीं आ कह रहे हैं आप ही ने चिपाया है रंगा को आप नहीं कुछ किया है आपके ओके ओके देखिए वो जहां कहीं पर भी होगा मैं उसे ला करके आप लोगों के हवाले कर दूगा कल सुबाह होने तक रंगा को नहीं ले आए तो पता चलेगा कि हम लोग क्या करेंगे चलो रे चलो यहां से चलो सच सच बताइए क्या हुआ कि सर मैंने तो पहले ही कहा था एक बार आप जाकर सिहाद्री से मिल लीजिए लेकिन आप नहीं मिले इसलिए सब कुछ हो रहा है अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है एक बार आप जाकर सिहाद्री से मिल लीजिए क्या कह रहे हैं आप वो कौन सा बड़ा भाई है मेरा सीनियर ऑफिसर है या मिनिस्टर है मैं उससे डर कर उससे मिलूं क्या अपने डिपार्मेंट का जिब दिखाई नहीं दे रहा है मुझे कैसे पता चला शौक हो रहा है क्या मिस्टर यह कलियोग है कलियोग अभी कुछ जगय पर ढोड़ कर आया हूं फिर से जा रहा हूं सर जीब जहां भी होगी मैं तलाश कर लूँगा तुम रंगा को करवा के गरम पानी में नहाते रहोगे सबसे पहले उससाई के बारे में कुछ सोचो तेरा लपड़ा क्या है रे अब आप उसका काफी खाना पीना बंद करवाए हो ओके एक बूंदी पानी नहीं मिला जैसे किये और डबलो के वो सब कुछ समय समय मिले जैसा उसने कल लिया पता है और अब पुलिस टेशन के जीब को सेल में रहे रंगा को गायब कर दिया अब वह बीना हिले-डूले हुए पुलिस टेशन के कुरसी पे चिपक कर बैटा है लेकिन आपके पास नहीं आया आपको सलाम नहीं किया मुझे तो लगता है कि आपके पास कभी नहीं आएगा कभी नहीं आएगा आएगा मेरे बच्चे जरूर आएगा कि अग्यार करें दुर्गपूर में ऐसी घटना हो गई है सच में यकिन नहीं हो रहा है सिहादरी के गाउं में पुलिस टेशन उड़ा दिया गया मतलब यह कोई सामाने बात है क्या सर्ट यहां उसके बारे में इंक्वारी करूंगा सर यह पेपर देखिए सर नक्सलवाद किस समय बलास्ट हुआ रात में करीब एक बज़े हुआ था सर नसीब अच्छा था सर कि यहां पे किसी की जान नहीं गई एनिवे विए लग्की कमान लेट्स गौ हाँ एश्पी साब आये आये कैसे है स्याद्री जी अच्छा हूं आज मैं बहुत बहुत जादा खुश हूं लेकिन पुलिस स्टेशन ब्लास्ट हुआ सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ मेरे दिल को बहुत ठेज पहुची अरे बैठी थैंक्यूंद हम नहीं चाहे तो भी ऐसी घट्टा होती रहती है सच कह रहा हूं एश्पी साब अरे यह मेरा बेटा अजे गर्ड आओ अजे बैठो नमस्ते सर्व बैठो सेहद्री जी कोई बात नहीं आपका बेटा फिल्म के हीरो की तरह है सेहद्री जी अपने काव में आप कलपना भी नहीं कर सकते जो हाथसा हुआ है अब फिलहाल आप पुलिस टेशन कहां त्यार करेंगे कहां क्यों सर सोने जैसा दिल भूत बंगला जैसा घर वही इतना करेक्ट पुलिस टेशन यहां रहेगा तो बिल्कुल सेफ रहेगा कि सुनो सेहद्री जी बड़े ही नाम चिन इंसान है इस गाउं के सर अपनी जीप भाईया खोया हुआ पुलिस जीप को डून कर लाया हूं भाईया जैसे मुझे यह बात पता चली मैंने जीप ढूनने के लिए अपने आदमियों को भीज दिया अगर किसी ने भी चूरी का कंप्लेट अपने पास दिया तो उसके खोय हुए चीज को ढून कर लाना और वापस करना अपनी डूटी है लेकिन यहां अपने ही जीप को किसी ने चूरी किया और हमने इन्हें कंप्लेंट भी नहीं दिया तो भी उन्होंने जीप ढून कर लेया कर दिया देशेपी इस वेरी बैट इस ओके ही हो गई साहब आपके हिसाब से सभी जगें ठूड़ा एक पुराने बंगले में छेपकर बैठा हुआ था भाया इसने खीश कर ला रहे हैं हम यहां से गाय हुए रंगा को लाकर हमारे हवाले कर रहे हैं सिहाद्री जी आपके अहसान को हमारे डिपार्मेंट नहीं चुका सकता सब्सक्राइब इतनी बड़ी बात मत कीजिए यह तो मुझसे जो भी मदद बन चकी मैंने की सुना आपने जो काम आपको करना चाहिए और काम इन्हों ने किया है ऐसा कभी नहीं होना चाहिए हुआ हुआ है कि मिनिस्टर को फोन करो हुआ है हलो हलो भाई वह अब मेरे घर के पाल तु कुत्ते की तरह आए को यह अगर आए भाव करके भौकने की उसकी ड्यूटी आए तुम्हारे जैसा हिम्मत करने वाला कोई भी नहीं है अपसे पेक काम करना उसका सर काटने के लिए तुम अपना दिमाग चलाओ साय की तना तुम मेरे पीछे होना भाई उसके शरीर से में पानी निकाल कर तीन तलाब का पानी पिला कर तुम्हारे पैरों में गिरा दूँगा उस घमंडी एसाई को मेरी दुश्मनी की आग में जला दो तभी मेरे दिल को चैन पड़ेगा दिये वचन को पालन करना जो कहा है उसे करना यह मेरे वंच का लक्ष है तुम अभी निश्चिन्ट हो जाओ पुलीस वाले कितने इमांदारी से काम कर रहे हैं बापु एक बात बोलू आप सामाने नहीं हो खतनाक हो खतनाक अरे बापरे उसके दोनों पैत तोड़कर लंगणाते हुए घर आये जैसा भाग कर तिलक लगा कर बैठा कर अपना वादा पूरा किये हो शाबाश अप्वाश ऐसे ही तो भी किछपिछ किपिछ हो जाएगा अप अप आप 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 गुड्मोर्निंग क्या वारत जी जली होई बिल्ली की तरह घूम रहे हैं खाना बिना पता नहीं मजा करना पता नहीं बॉड़ी का खून बचा नहीं तो खून जम जाएगा ब्रदर हा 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 वो बोर ओंगया क्या ब्रदर की चाहिए क्या हा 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 ह चल कि अब मेरे घर के पाल तो कुट्टे की तरह है को ही अगर है तो भौब भौब करके बौकने की ड्यूटी है उसकी कि उसके बदन से पानी निकाल कर तीन तलाब का पानी पिला कर तुम्हारे पेरों के तले डाल दूंगो कि अब भौब यह कि अआर पाव कि अक पब रहा है आगक्ञिन पाव अएड़ कि अढूआ है पाव अगर। बापू धमागे की आवाद तुनकर मेरा दिल रूख जाएगा यह चांकर डल लग रहा है बापू डैडी यह काम अपने अलावा और कौन कर सकता है नहीं उसे पता लगाना हो तो पहले लेटर ढूणना पड़ेगा पानी डालो रहे वहापर पानी डालो वहापर बापू सेम लगर सेम घ्र सेंदग वादी नक्सल ने नहीं पुलिस ने किया होगा यह काम उस भारत रही है अरे शक कैसा रहने 6-0 बापनी आपने सेट में सैटप की हो पुलिस टेशन को उस खाकी ऐसा इने ब्लास कर दिया वो खाकी वर्दी का शेर है क्या मेरे इसाब से वह एक खतरनाक आदमी तुम अपनी हरेक्टाल संभाल कर चलना उसने मुझे फोसाया है और तुम्हें भी फोसानी कोशिस कर रहा है अब तुम साहीं क्या हो उस खमंडी जंगली शेर को पिंजरे में बंद करके पेर से बांद कर हड़ी पस्ली एक नहीं की तो मेरा नाम सी हलो के पास बना हुआ पॉलिश स्टेशन ब्लास्ट हुआ है झाव्ट तो यामिक पास बना पुलिस स्टेसन ब्लास्ट फूआ है जी हाँ सद लियॉम अपने प्लास्ट होने पर मिला हुआ नकसलवादि का लेटर॥ उस जगे पर लियु है सियूए कई आगल पॉलिस स्टेमरी के लिए अदरकेव करूं अर् वही घर में होता ओ गौड और कहां सेट अप करूं सर अब कहीं पे रूम रिंट पे लेकर टेंपरेरी के लिए अरेंज कर लो ओके सर अधा क्लीन फोल्ट आज 15 अगास्त हैं इसी दे अपने देश को आजादी मिली थे बालो भारत माता की जाय हिन हिन है जाय हिन क्या कि अंदोलन करके अंग्रजियों से मार खा हा खा करके हमने इस डेस का आज जादी दिलाया जबंधिय यह आज जानोय जी ही अजिप कर और मिख सब्सक्तिया और मिला शालगा लेकिन आज जिन दाड़े एक औरत के कपड़े निकाल के गाओं में भगा रहे है ये देकर मुझसे श्रहन नहीं हुआ उस लड़की की इज़त बचाने के लिए मैंने उस लड़की को वस्र पेनाना चाहा तो मुझे मुझे बीच हो रहा है में चपल से मारा साइब चपल से मारा अजादी मिलने से पहले और अजादी मिलने के बाद भी मुझे कुछ भी फर्क दिखाए नहीं दे रहा है साहब उन अंग्रेजों के बुट के लाज किसी ने खाया मैंने लेकिना चप्पल से मार खाने वाला भी मैं ही हूं सहर आज अपनोंने मारा अपनोंने मारा अब आप इस अबले लड़की की इजद बचाईए मैं आपसे भीक मांग रहा हूं उस लड़की को बचा लीजिए साइट बचा लीजिए अबाई लीयुटर इस भीक लीजिए, रहा हूROओके। कि चोटे सरकार उस भरत ने हमें मारा और उस औरत को बचा कर उसे कपड़े पहना कर हम सब का हवालात ले गिया यह सब उस मास्टर जी की वज़े से हुआ है क्या किया उसने पहले उस मास्टर ने उस औरत को कपड़े पहनाने की कोशिश की बाद में थाने जाकर वह भरत को ल कि नमस्ते सर कहा है तेरा साब वो तो आप पी को ढूंड़ने के लिए गए हैं आप उनको ढूंड़ते हो यहां आ गए बक्वास बंकर है अरे आपका काम तो सच्छा था नाना जी लेकिन उन्होंने आपको कुछ किया तो तो क्या मैं बुजदिल बनके रहूं क्या कि क्या बुट्धे गली में तो जाकर पलिस कंप्लेन करता है लेकिन आप बीच बैजार में एक लड़की की कप्ड़े निकालके नंगा घुमा रहे तो देखते रहूं क्या अरे रहे रहे देख कर चुप होना था अजय और उसके आदमी आकर हम लोगों को मारने की धमकी देंकर उस लड़की को लेक है सर कि पोलिस डिपाटमेंट के होकर भी क्या कर रहे थे क्या करें सर खाकी वर्दी पहने हुए दरपोग है रपोग सर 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 उस जय ने मस्त्रा जी की पोती अपने इस अपमान को परदाश किये बिना मास्टर जी पागा लोग है और बेटी बेटी कहें कर रो रहे हैसर हाँ हन seg अटेंशन लएक्समार्च लेट्ट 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 लेट्समार्च मास्टर जी ने उनके खिलाब जो कम्प्लेन लिखाई थी उसी की वज़े से ऐसा नीच काम किया है इन लोगों ने मेरी दीदी को हिस्टी के साथ क्या दिर्वार किया आप वहीं पर थे क्या जी हाँ साब मेरी चोटी पूती कोले से अभी आई है मोहन सर वह स्मार्टम के लिए एंबिलेंस को फोन कीजिए जी सर आप मुझे कंप्लेन लिकर दीजिए वह जहां भी होंगे मैं पकड़कर लिया हूँगा अपने घर के बाहर बनाए हुए पुलिस टेशन को बम से उडाने के बाद फिर से यहां पर पैर रखने की जुर्दत कैसे कि तुने ख़ाकि वर्दी वाली को खीशते हुए ले जाओ और इसके हाथ पर तोड़ दौँ मासूम बेचारी लाचा रबला उस मस्टर जी की पोती का बलतकार करके जान लेना ही तेरे वंश की शान है क्या क्या है भया हमारे घर के सामने पुलिस की जीब बताओ भया यहां क्या चल रहा है भरच जी अपने ऐसा ही भरच जी तेरे अजय को अरेस्ट अरेस्ट करने आये हैं क्या इस घर के उत्रा धिकारी को ऐसा है तो ऐसा ही जिन्दा नहीं बच पाएगा कर दो अब दिखाता हूं है कि मुझे अरेस्ट करके अंदर टालोगे तो बाहर नहीं आओंगा समझ रहा हो देख क्या रहा हो दर्वादा खुलो है है ह कि ह हमारे ही टुकड़ों पर पलने वाले तुम लोग हमारे पैरो के पास तुम हिलाने अवाले तुम कुट्ते लोग अब हमारी बात Greek मेरे बेटे को मार कर अंदर करने की तुमारी इतनी इमत तेरे बेटे ने मर्डर किया है इसलिए कि मर्डर किया है किसका अपिटरी का मस्टर जी की पोटी का ऐसा क्या उसने काł है सिर्व कहा ही नहीं कंप्लेन भी दी ए मस्टर जिए आई आपकी कपले मैं enforcement नहीं लिखा एशिया यूप इन्होंने मुझे ढर्रा कर जमर्जस्ती लिख वया है यह यह क्या सभी बात तो बता रहा हूं अब क्या कहते हो हमें ऐ चल उपन करो करें कि अजय कि मेरे बेटे को तुने एर्ष्ट किया मैं कुछ भी कर सकता हूं लेकिन मैं पुलिस डिपार्टमेंट की बहुत इज़द करता हूं इसलिए तुमें छोड़ रहा हूं आप तो स्वतंत्र समर्य योद्धा हैं आप ही ऐसा करेंगे तो जब मैंने ऐसा करके अंदर ही अंदर कितना तलप रहा हूं आपको पता नहीं है यह आलात परिस्तिती में किसी को भी नहीं आना चाहिए क्या है वह वह परिस्तिते दिया हुआ कंप्लेट वाप उसमेह लिया तो कि अब इतनी के साथ जो हुआ है संद्या के साथ भी होगा कहकर डरा दिया उन कातलों से कोई भी आफ़त नहीं आए आपके लड़की को पुलिस प्रोटेक्शन मैं दिलाऊंगा दुबारा कंप्लेन लिख कर दीजिए एक बार उस जैसे को पनिश्मेंट देंगे तो फिर कभ क्या भरोसा है एक दिन दो दिन नहीं तो एक हफ्ता एक महिना इससे ज्यादा आप क्या कर सकते हैं दूस्मनिक करने वाला खत्म करने तक चूप नहीं रहेगा मैं आपके आगे हाँ जोडता हूं देया करके आप यहां से चले जाईए चले जाईए यहां से जाईए अब ये संध्या मेरी पत्नी है इसकी जिम्मेदारी मेरी है आपने जल्दबाजी में फैसला लिया लगता है एक बार आप सोचिए जल्दबाजी में नहीं बहुत सोचकरी फैसला लिया है आपने ये फैसला जल्दबाजी में लिया या सोचकर लिया मैं आपसे नहीं पूछूंगी मेरे लिए नाना जी ज़रूरी है और आपके लिए आपके ड्यूटी ज़रूरी है मेरे दीदी के जैसे बहुत सी लड़कियों ने अपनी जान गवा गुड़ नाइट तुम्हारे दिल में क्या है सोचे बिना ही जल्दवासी करती मुझे माफ कर दू गुड़ नाइट डिफेंस लॉयर, यो कन प्रोसीड यूर आर्गुमेंट्स तैंक यू यार ओनर यार ओनर, नया राम नाम का ये आदमी उम्र ज्यादा होने की वजास से इसकी आदास कमजोर हो गई है इसलिए गॉर्मेंट के डॉक्टर ने परिचा करके उस मेडिकल रिपोर्ट को अदालत के आदेस के अनुसार उस रिपोर्ट को मैं अदालत में सब्मिट कर रहा हूँ इस रिपोर्ट पर गौर कीजिए यही मेरी अदालत से दरखास्त है दयाराम नाम के इस आदमी ने एक बर कंप्लेन लिखाई बाद में उसने बोला नहीं लिखाई फिर बोला उसने लिखाई डॉक्टर के रिपोर्ट के मुताबिक अदालत ये मानती है कि इनकी आद्दास ठीक नहीं है और इनकी गवाही को मानने से इंकार करती है और इस केस को खारिज करती है चलो मुन्ना चलो आजे इस देश को आजादी दिलाने के समय में मैंने जी जान से मदद किया है ऐसे आद्वी को ये जुष्ट और अंधा कानून यादास नहीं कहकर मुझे पगल करार कर दिया इतना कुछ होने के बाद कौन सा मूले कर वापस जाओ मैं कैसे जी हूँगा मैं दुख ही मत होई है सच्चाई की हामेशा से विजय ही हुई है भारत भारत कौन हाई संधिया तुम यहां कैसे अरे आओ बताती हूँ कितने साल हो गए तुमें देखे तुम भी तो टच में नहीं थी न यार ठीक है पर अचानक कैसे आई सिटी में मैं और भारत फ्रेंज हैं अरे कमाल हो गया हम दोनों पती-पत्नी है पती-पत्नी डाउट है यह मंगल सुत्र क्या यार शादी में नहीं बुला सकी तो नाराज हो गई है क्या शादी करूंगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचा था पर कुछ वैसले हमारे लेने से पहले अपने आप ही बन जाते हैं रुको यार मैं उन्हें अभी फोन करके बुलाती हूं एह थे है क्यों हेलो पुली स्टेशन सपना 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 अरे कहां चली गई कौन आपसे मिलने के लिए सपना आ आई थी यह पूसी सपना अरे वहीजी आपकी शहर की फ्रेंड सपना सहर कि सपना यहाें थी कहां है वो adesso अपने घर चली गई वो उनके घर को किसके बारे में बात कर रही हो अरे उसका नाम सपना है वो सिमहाद्री की बेटी है और सिटी में वह आपकी फ्रेंड है आप खाने के लिए आइए कि सिमहाद्री की बेटी है तुम ने अएंसा क्यों किया भारत referenced तुम्पर कितना भरोजा किया थे मैंने तुम्हारे प्यार में पूरी तरह डूप के कितने सपने देखे थे मैंने अब मेरे सपने सपने ही रह जाएंगे मेरी चाहते अधूरी ही रह जाएंगी, ओ माई गॉड, ये बात तो कभी मैं सोच भी नहीं सकती थी. I am sorry, सपना, मुझे ऐसा करने की वजए उस दिन के हालात से मजबूर था. तुमने जो किया, शायद तुम्हें सही लगे भारत, लेकिन इस बात को समझने की शक्ति मुझ में नहीं है. सपना प्लीज, अब क्या मैं तुम्हारी पत्मी बन सकती हूँ, तुम्हारे इस साथ जिन्दकी गुजार सकती हूँ. तुम्हारी ये खामोशी, मेरे सवाल का जवाब नहीं है भारत, थांक्यू वेरी मच, गुडबाई. ये अजय, उस हरामी भरत ने संध्या के गले में मंगल्सूत पहना के, उस बुड़्डे के हाथों फिर कम्प्रेंड लिखवा के, हमें आदालत में खीच कर हमारी मान प्रतिष्टा को मिट्टी में मिला दिया. डैडी, उसके मुँ से गवाही दिलवाने के लिए, ये आडिया उस भरत काई होगा, इसलिए उसने उससे शादी की. ए, उसने उससे शादी की है, ऐसे ही छोड़ दिया तू. भारत, सपना, क्या हुआ सपना, जल्द आने के लिए फोन किया. संधिया को खत्म कर दो, ये बात मैंने डैडी की मुँ से सुनी, तुम जाकर उसे बचा लो, भारत, मैंने तुम्हें बहुत गलत समझा, मुझे माफ कर दो. संधिया मैडम को, वो आज है, जीप में ले गया है, सर. आज है, संधिया, संधिया, बेटी, संधिया, अरे, बगवाद, कचि सजादिये हो, साथ. देखा आपने देखा आपने इस सट्टाचार को मुझे जिसी इच्का तरदावा ही हो गया भगवाद भगवाद क्या है सावे सब कुछ उस देद मेरी बात नहीं सुरी आपने पती बना कर लख्या करूंगा कर कर लास ले गर-गर के सामने सुनाय हो ना अरे, अरे, अबैं चली गई है, आप किसके लिए जिऊंगा, और क्यों जिऊंगा, बेटी, संद्या, इस बुडे नाराजी को दोखा देकर चली गई, बेटी, संद्या, संद्या, बेटी, बेटी, संद्या इस दिन के किये हुए फैसले की वज़े से, एक और चान चली गई है, बेटी संध्या मुझे चोड़ कर चली गई मेरी बच्ची, मेरी बेटी, संध्या मास्टर जी, मास्टर जी सर, आप यह सा मुझे समझते हैं, मैं पागल नहीं हूँ सर, जी हाँ सर उस सिहादरी के घर में मैं काम करता था सर, इमानदारी से काम किया सर उस घर में मैं काम करने के समय, अपनी गली में मैंने एक लड़की से प्यार किया था सर उस बात को सिहादरी को बताया, अपनी हमला को कतल करके दफन कर दिया, यह मैंने अपनी आगों से देखा है सर यह बात आप जैसे लोगों को बताओ, तो भी कोई पैदा नहीं, इसलिए किसी को नहीं बताया सर अब आपके अंदर का धर्द, आपके साथ हुए अन्याय को देखकर सहन किये भी न, यह बात बता रहा हूं सर सर, उस लाश को उसने कहा दफनाया है, मैं बताता हूं सर सर, उस हैवान ने कितनी बहरामी से मारा है, देखो सर, देखो, उसे छोड़ना मत सर, उसे छोड़ना मत, छोड़ना मत, इतने लोगों के मौत के जिम्मेदार आजाएको, और उसके वाक्सी हादरी को छोड़ना मत सर, छोड़ना मत यां चमआगenसे आफ समय खुचिल तर बिए अजुन नीची सरय तर से शिचकत को, हमघने पूर थे जखुई mo अज़ को, हम आपके सर नीची कटे पर का? मारो फिह, आपके सर, मारो फिजाँ सर, हमसा आइक, सर, हमसा आइक, सर, हमसा आइकसे ना नुसे कि यही मेरा गवाह है यह पागल पागल मैं नहीं हूँ तुम हो कंबला मैडम को खट लिकर के जमीन में दफ्राते हुए मैंने अपनी आखों से देखा है आई कि कि कर कर ही ऑफ औाइ। गज झानी!!! आए। इस्पटर! डदी? ये इंस्पेक्टर, तुने मेरे बेटे को फिर अरेस्ट किया, तेरा दिमाग ठीकाने पर नहीं, उसे पहले छोड़ दे, जा, छोड़ दो, एई, ऐसे क्या देख रहा है, छोड़ता कि नहीं, नहीं छोड़ूंगा, उस दिन मास्टर जी को डरा धंका करके, यहां से तेरे ब नहीं मानेंगे और नाहीं वो तुस्से डरेंगे तुम्हारी भलाई इसी में है चुप चाप सीधे यहां से निकल जाओ मैं आगे जरूर जाओंगा पीछे मुणना इस सहाध्री की आदत नहीं है मेरे किरेबान पर हाथ डालता है तुझे साइस सबक सिखाए बिना मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा गणि एजय मैं आएंगा तुझे नहीं छोड़ूंगा एपगले बहार आने हुझे 낮मक प्यॐन जंदो नहीं छणल॓ंगा मैं तुझे अधालध में खिलाब ki माहीं trucks से दिलाई बिनानई कुझे कुझे माहीं सप्क्राइश का कि सारे गाउवालों की मौझूद्गी में मेरे बेटे को गलियों से मारते हुए ले जाकर अंदर कर दिया वो सब कुछ मुझे याद आता है तो मेरा खूलता है इतना ही नहीं कि मेरे बेटे को चुड़ाने के लिए पुलिस टेशन गया तो वहां भी मेरी इज़त की धज्य उड़ा दी वह पुलिस वाले वह गाउवाले उस भरत को सपोर्ट कर रहे हैं इस सारे अपमान को सहन करके मैं एक बेवकुफ की तरह घर पर आ गया भाई तुम डी सीपी को फो करना होगा शीहां तुम जितने दुखी हो रहे हो मैं भी उतना ही दुखी हो रहा हूं तुम्हें उससे जितनी दुष्मनी है उससे तो गुना ज्यादा दुश्मनी मुझे लेकिन क्या करे मेरे भाई कुछ भी नहीं करने की परिसी में हाद पैर बंद पढ़ गए है द्री, तुम हिमत से काम लो. मैं कुछ भी जनतर मंतर करके तेरे बेटे को छुड़वा दूँगा. अब बूस्ताइब जो आरोप लगाए गए हैं उन कुनाहों के तहट धारा 302-376 सेक्शन के तहँआ हैं. इस tasting कर Одे का जाता है कौना कर दिका हैiniz दिन के अंदर केंड़ाय को जब बचना प्लस सब्सक्राइब कर दिन करणगा है इस f सब्सक्राइब को उसे किसी वी तरह कोट में मत आने दिना ना नुकर किया तो उसे खत्म कर दो हूं ओक्या मिनिस्टर कि तुभी बाहर आएगा उम्मीद है तुझे कोट में गवाही दूँगा और तुझे भासी के तक्ते पर लटकाऊंगा है तुम सब बाहर निकलो नहीं आओगे तो तुम सब को खत्म कर डालूंगा तो पागल कहीं बेचिपा हो उसे मेरे सामने लाओ नहीं तो याद रखना तुम लोग तुमारे इन धोपड़ों को चला दूँगा कि कोट में गवाही दोगे तुम हाँ कि तुम सब हच जाओ नहीं तो सब को कोली से भुंदूंगा मैं पापू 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 आज की ताजा खबर आपके लीगल बेटे को मार दिया है क्या पकरा है तु मेरा बेटा जे जोडिशल कस्टनी में है वो वोल्ड न्यूज है मैं बता रहा हूं लेटेस न्यूज मैं सच बता रहा हूं बापू मुझे टुगणे टुगणे करके ख़त्म कर दिया है मुझे भी माने के लिए आ रहे थे वह कालिया वह पागल वह बटला सभी मिलकर चाको से कारकर कीमा बना दिया है आखे बाहर आ गई हैं पैर कार दिया गया है उसे देखके मुझे डल लग रहा है बापू मेरे बेटी की चिता बुझने से पहले उन गाओ वालों के घर जल जाने चाहिए मेरे बेटी की लाश राक होने से पहले उन सब के घर राक हो जाने चाहिए देखो न सारे घर को कैसे जला दी है साब से आदरी ने हमारे जोपड़ को आग लगा कर राक कर दिया साब बीवी बच्चों को लेकर सड़क पर आगा है साब आप ही हमें बचाईए आप ही बचाईए आप सभी हिम्मत से रहिए अब वो सिमादरी अकेला है गाओं वाले अब ही अपने साथ हैं हाँ हम सभी अभी उस गाउं में जा करके हम सभी एक साथ रह करके सिमादरी की मौत का इंतसार करेंगे ठीक है ना ठीक है तार्थ हो ओ हो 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 ओ हाँ हाँ अध्य सो अ तुखा लिये तार्थ आप मर के ही सही सीजी इन लेंगे हम खुशी खाले ये कसम, हाँ तु खाले ये कसम, मर के ही सही चीन लेंगे हम कुशी, डर के नहीं चीना जिल्लत की जिन्दगी, आ गई है आज यार वैसी ही घड़ी, खातमा करेंगे मिल के हम सभी इन जालिमों का, देना है जवाब मुसे आज हर हिसाबों का, खाले ये कसम, हाँ तु खाले ये कसम, मर के ही सही चीन लेंगे हम कुशी, सच्टी यहां है हम गरीबों की जिन्दगी, महंगा है फूसे पानी, शीशे के घरोंदे में रहते ये इनकी बात है निराली, इन महलों बालों को किस बात काम, दो बूंद पानी को तरसे यहां हम, मानमता आज मांगती जवाब है हो जागौ। हाँ तुखाल ये कसम, मर के ही सही, छीन लेंगे हम खुशी इंतहान देना है, आओ हम बता ही दे जुल्म कैसी कंदर को मिलके, आओ वाज दिखना ही दे मांद कर का पन अब निकलना ही होगा, साथ हमें मिलकर अब चलना ही होगा, हर दिलों की आज ये की ही आवाग है, हो जागो आंच कि जाले समस्टेंस hardly जाले कल रवकर कि अब्लम था तो प्रिष चुछ होचे था दो तर्ष यार तर्षिम पुणहरी हम है मैं कहो जय को सम्टो खाले क सम्टो खाले क संदvoorbeeld चीन लेंगे हम खुशी, दरके नहीं जीना जिलनत की जिन्दगी, आ गई है आज यार ऐसी ही घरी, खात्मा करेंगे मिलके हम सब इन जालिमों का, देना है जवाब उसे आज हर हिसाबों का। बापू, उस खाकी वर्दी वाले ने वाट लगाऊंगा, तेरी लगाऊंगा कहकर, मेरे शरीर के रोंगते, 90 डिग्री में खड़े हो गए बापू तो सामखो कहीं का, मेरे दुश्मन के गुन गाता है, शरम ने आती तुचकाओ अधिया, उस भरत का सर काटकर मेरे कदमों में डाल दो, जाओ, खाओ, खाव भारत, मैंने डैडी को मिनिस्टर से कुछ बाते करते हुए सुना, वो कह रहे थे के तुम्हें खत्म करके, तुम्हारा सर काटके, उनके पैरों के नीचे डाल दिया जाए, तुम संभलके रहना भारत, सपना, घर के चोर को इश्वर भी नहीं पकड़ सकता, तुने साबित कर दिया, उसने तेरे भाई को मारा है, वो जैडी, I love him, लव, सिटी से स्टार्ट होकर अब गहाँ तक आ गया है, मेरे दुश्मन से प्यार करने की तेरी इतनी हिम्मत, में चितनी हिम्मत है न, मेरे पवित्र प्यार में भी उतनी हिम्मत है, अपने बेटे को खो चुका हूँ, फिर से तु अगर उससे मिली तो, तुझे जिन्दा नहीं छड़ूँगा, ए, इसे अंदर लॉक कर दो, बढ़ी आई प्यार करने वाई, लागना दर्माज खोलो, झाल, इसे अगर ठावना नहीं हिंसे तुझे हुआ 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 हु कि मेरा सर ले आकर तेरे पैरों के नीचे डालने के लिए इन फालतु लोगों को बेजाता लेकिन मैंने इनका सर निकाले बिना इमानदारी से इनकी जान बक्ष दी है अब तुझे पता चल गया ना ये भरत क्या चीज है अगर मैं चाहूं तो एक मिनट के अंदर तेरी जान ले सकता हूं लेकिन इन चार दिवारों के बीच तुझे मारूंगा तो सिर्फ यहां रहने वालों को ही पता चलेगा कोर्ट में तेरे उपर खून का इल्जाम लगाकर तुझे भासी दिलवाने की शक्ती युक्ती मेरे पास है लेकिन रूल्स के हिसाब से तुझे पूश्टाश करके गवाही दिलवा के तेरे सारे जुल्मों को साबित करके तुझे फासी की सजा दिलवाने के लिए कई सालों लग जाएंगे तब तक तेरी क्राइम स्टोरी बहुत पुरानी हो जाएगी इसलिए कल ही तेरी मौत का महरत है तुम तेरे मिनिस्टर को तेरे चंचे लोगों को कितने लोग है सभी को बुला लेना कि आने वाले कल में बारा बजे गाहों के हनुमान जी के मंदर के पास जनता की अदालत के सामने इस केस को विचार मिमर्श करके तुम्हें भासी की सजा दिलवाऊंगा इस इस माई चैलेंज ए तेरी तो सपना कहा है अब तो पता चल गया ना बारत क्या चीज है कितनों को मार चुके हो आप कितिनों पर अत्याचार कर चुके हो शी आपको अपना बाप कहते हुए भी शर्माति है मुझे मुझे है है चलो है सगी बेटी आपसे नफलत करने लगी अब हम भी आपके पास काम नहीं करेंगे नमस्ते चलो चलो बापू सभी चले गए लेकिन मैं नहीं जाओंगा बापू किसलिए पता है तेरी बर्बादी देखना है ना मेरी बेटी को उठाकर ले गया मुझे चैलेंज करके गया है वह जो कह कर गया जरूर करेगा दर लग रहा है जब तक तुम मेरे साथ में रहोगे तब तक कोई कुछ नहीं पढ़ार सकता उसका गेम बजाओंगा कल पुलिस बंदवस्तक के साथ मैं तेरे गाव ः रहा हूं उसे जिस जगह कहाता होई तुम्हें बिठाओंगा और मैं तेरे वगल में बैठूंगा चारों तरफ पुलिस रहेगी मैं भी देखता हूं कि उस्तुम्हें कैसे खत्म करेगा अब बापु टाइम टाइम बख्वास बन कर हुआ हाँ हाँ है है मद्ब बारा बच गए है है हाँ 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 कर दो가는 करण कर द Soo फट οποा कर दोना हो? солнце फटनों कर दो फटन कर दूमों कर दो entering ısıक, ज कर दो किए आना कर दोना, चूमनैका! कि इस काम पिचास ने मेरी माँ से प्यार किया था सथ मेरे पैदा होने के बाद तेरा बाप यही कहकर लोगों को बताए भी ना मेरी माँ ने शादी कर लो कहा तो तब इसने मेरी मा का गला दबा कर मार दिया था सर बच्पन में ही मुझे मेरी मा की मौत देखनी पड़े थी सर इससे बदला लेने के लिए इन लीगल बेटा बनकर इसके पास काम किया सर आप वो मौका मिला है सर इसे नहीं छोड़ूगा इस सिम्राद्री को फासी की सजा दे रहा हूं इस मंतरी कालिया ने रूबी बैंक अपने बेटे के हाथों इस्थापित करके जमा किये हुए लोगों के पैसों को बिनामी नामों से चोरी करके बैंक का देवाला निकालके एक औरत की मौत का जिम्मेदार बना है असल में सिहाद्री के खून खराबा करने का कारण भी यही गुन्हेगार को साथ देने वाला भी गुन्हेगार के समान है इतना ही नहीं शपत सुइकार करने के समय सच्चाई से काम करने को कहकर भी बुदरiritual को इसलिए वांसी की सजा सुना रहा हूं हम कुछ भी करेंगे तो चल जाएगा कोई भी ए brave यॉद्र कि अदला करके ताकत के बल से, पैसो के बल से, अहेंकार से लोगों की जान लेने वालों के दिलों में डर पैदा करने के लिए ही ऐसी जनता की अधालत में विचार विमर्ष करके वाजी की सजा सुना रहा हूँ जीधी उंगली से घी नहीं निकलता, तो उंगली टेड़ी करनी पड़ती है ऐसे लोगों को जब पत्थरों से मारोगे तो इनको समझ में आता है गाओं के लोगों को नीन से जगा कर नए कानून को अमल में लाना होगा कोई छुए तो उसके दाथ तोड़ देने चाहिए कोई हाथ लगाए तो उसके हाथ काड़ देने चाहिए भलत कार करने वाले को मृत्यु दड़ देना चाहिए कतल करने वाले को सरे आम भासी देनी चाहिए ऐसा देखने वालों को सुनने वालों को कोई भी हो ऐसा कुछ करने को सपने में भी नहीं आना चाहिए गुनेगारों को सक्त सक्त सजा नहीं देंगे तो हमारे देश के कानून का अपमान होगा इसके लिए हर सिटिजन आगे आएगा येस जरूर आएगा इन दोनों हत्यारों को और इन देश द्रोहियों को कानून को अपने हाथ में लेकर गुनेगारों को सजा देना भी एक गुना ही है और इन लोगों को सजा दे करके कानून के निगाह में मैं भी गुनेगार हो गया हूँ इसलिए मैं अपने आपको कानून के हवाले करता हूँ कि मेरे सामने ऐसे सर जुकाएंगे तो डिपार्टमेंट का अपमान होगा सिर उठाइए सर मैं अपने किये हुए गुनागों को बूल करता हूं कम आन अरेस्ट मी भारत एक सिटीजन को कैसा होना चाहिए तुम्हें देखने के बाद मुझे समझ में आ गया तुमने जो काम किया है उससे इस समाज को भला हुआ है इस देश के लिए ऐसे ही सिटीजन की जरूरत है थैंक भारत I'm proud of you मैं तुम्हारा इंतिजार करूंगी जिन्दावार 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 जिन्दावार